हेलो दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों अगर आपने हमारे भिन्न संख्याओं के योग, व्यंकलन, गुणा और भाग के वीडियोस जो हमने बेहद आसान ट्रिक के साथ समझाए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो दोस्तों आप उन्हें हमारी प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिए। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे भिन्न संख्याओं का आरोही, अवरोही क्रम व उनकी तुलना। दोस्तों यकीन मानिए अगर आप ये पूरा वीडियो देखते हो तो भिन्न संख्याओं से संबंधित आपके अगर कोई समस्या है तो दोस्तों वह हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लेते हैं दोस्तों भिन्न संख्याओं में तुलना कर उनके बीच में चिन्ह अंकित करना। सामान्य तौर पर हम देखते हैं दोस्तों तीन चिन्ह होते हैं, जैसे एक चिन्ह दोस्तों ये वाला, एक ये होता है दोस्तों और एक बराबर का होता है। ये हम छोटी क्लासों में या बच्चे दोस्तों इनको रट लेते हैं, लेकिन दोस्तों इनको मैं आपको एक ट्रिक से याद दिला देता हूँ। जैसे मान लीजिए दोस्तों एक कोई छोटी सी टॉफ़ी है या गोली है, तो हम उसको खाने के लिए छोटा सा मुंह फाड़ते हैं, छोटा सा मुंह खोलते हैं या थोड़ा सा मुंह खोलते हैं। लेकिन अगर मान लो दोस्तों एक बड़ा सा रसगुल्ला आ जाए हमारे सामने, तो हमें उसको खाने के लिए मुंह भी बड़ा खोलना पड़ता है। तो बस दोस्तों इस ट्रिक से आप इसे याद रख सकते हो। मान लीजिए दोस्तों कोई दो संख्या है जैसे सात है और एक नौ है, तो इनमें से दोस्तों बड़ी संख्या कौन सी हमें पता है नौ है, तो नौ की तरफ हमें मुंह बड़ा खोलना है। ये दोस्तों इस तरह दोस्तों आप जो चिन्ह है ये इनको कभी नहीं भूल सकते। इस तरह दोस्तों मान लीजिए ये मैं लिख दूँ नौ और इधर मैंने लिख दिया दोस्तों आठ, तो हमें पता है दोस्तों नौ बड़ा है तो मुंह इधर बड़ा खोलना है। अगर दोस्तों मैं लिख दूँ आठ और आठ, तो हमें पता है ये दोनों बराबर है, तो इनके बीच में बराबर का चिन्ह लगाना है। तो यह तो थी दोस्तों चिन्ह से संबंधित समस्या जिसको हमने दूर कर दिया। अब दोस्तों अगर मान लीजिए कोई दो भिन्न संख्याएं दे दे, तो इस तरह दोस्तों इनमें आपको किस तरह इनमें कंपैरिजन करना है कि कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है। तो दोस्तों इसका बेहद आसान तरीका यही है कि जो एक संख्या है उसका अंश है और नीचे वाला, दोस्तों हम सामान्य तौर पर आपको भिन्न संख्याओं का पिछला वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो उसे देखिए। और दोस्तों उस वीडियो के अंदर हमने बताया था कि अगर मान लीजिए कोई भी भिन्न संख्या, जैसे मान लीजिए भिन्न संख्या किसे कहते हैं दोस्तों, कोई भी संख्या अगर हम बट्टे के रूप में लिखें तो उसे कहते हैं भिन्न संख्या। जैसे एक, एक बटे तीन, एक सही एक बटे चार, तो ये होती है दोस्तों भिन्न संख्या। और इनमें भी दोस्तों मान लीजिए कोई भिन्न संख्या है एक बटे तीन, तो ऊपर वाली दोस्तों जो ऊपर वाला है इसको हम बोलते हैं अंश और नीचे वाले को बोलते हैं दोस्तों सामान्य तौर पर हर। फिर भी अगर दोस्तों आपको कंफ्यूजन हो कि ऊपर वाला अंश है या नीचे वाला हर है, तो दोस्तों याद रखने की ट्रिक है कि दोस्तों कंस, कंस जिसे भगवान कृष्ण ने मारा था और वो ऊपर चला गया, तो ऊपर वाला कंस और बचा नीचे जो हर। इस तरह दोस्तों आप इस ट्रिक के माध्यम से इसे इसे याद रख सकते हो। अब देखते हैं दोस्तों तुलना। तो दोस्तों अगर दो संख्याओं की तुलना करनी है, भिन्न संख्याओं की कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है और इनके बीच में हमें कौन सा चिन्ह लगाना है, तो दोस्तों ये बेहद आसान ट्रिक यही है कि एक का अंश है, जैसे यहाँ पे चार बटे दो है, तो इसका अंश हो गया दोस्तों चार। दूसरी भिन्न संख्या आठ बटे चार के हर से गुणा कीजिए, मतलब एक का अंश चार है उसको दूसरे के हर से गुणा कीजिए। तो इस चार को दोस्तों हम हमें इस चार से गुणा करना है और दूसरी भिन्न संख्या के वापस यही करना है, इसके अंश को दूसरे के हर से गुणा कीजिए। और इन दोनों के जो उत्तर आए उनमें हमें देखना है जो बड़ा उत्तर आएगा वही भिन्न संख्या बड़ी होगी। जैसे दोस्तों इसको हम हल करते हैं तो इस चार को इस चार से मैंने गुणा किया तो चार गुणा चार, इधर दोस्तों आठ को दो से गुणा किया तो मैंने इधर लिख दिया दोस्तों आठ गुणा दो। अब इनको हल करने पर हमें पता चलता है कि चार गुणा चार, चार चौक सोलह और इधर दोस्तों आठ दूनी सोलह। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं दोस्तों सोलह और सोलह दोनों आपस में बराबर है, इसका मतलब इसके बीच में बराबर का चिन्ह आएगा। और इसका मतलब यह होता है दोस्तों कि चार बटे दो और आठ बटे चार इनके बीच में जो चिन्ह आने वाला है वह बराबर का आएगा। तो इस तरह दोस्तों आप इनमें कंपैरिजन कर सकते हो। इस तरह दोस्तों एक संख्या और लेते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों वही होगा, सात को तीन से गुणा और आठ को पाँच से गुणा। तो देखिए दोस्तों सात गुणा तीन और आठ गुणा पाँच, इस तरह दोस्तों इसका उत्तर आता है सात तरी इक्कीस और इसका आठ पंजे चालीस। अब हमें पता है दोस्तों चालीस है जो इक्कीस से बड़े हैं, इसका मतलब बड़ा मुंह इसकी तरफ खुलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसको हम ऐसे लिख सकते हैं सात बट्टे पाँच से बड़ी है कौन सी, आठ बट्टे तीन। तो ये हो गया दोस्तों। इस तरह दोस्तों इसको भी आप हल कर सकते हो। यहाँ पे इसको इससे गुणा कीजिए और इसको इससे गुणा कीजिए, तो दस को तीन से और दोस्तों यहाँ पाँच को तीन से, तो दस तीय तीस और पाँच तरी पंद्रह। तो हमें पता है दोस्तों तीस बड़े हैं पंद्रह से, तो इसका मतलब हम यह कह सकते हैं कि दस बटे तीन बड़ी है किससे, पाँच बटे तीन से। इस तरह दोस्तों आप दो भिन्न संख्याओं के बीच में आपस में तुलना कर सकते हो। अब हम लेते हैं दोस्तों भिन्न संख्याओं का आरोही क्रम अवरोही क्रम। मान लीजिए दोस्तों कोई ऐसा एक एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए कि एक बट्टे पाँच, नौ बट्टे पाँच, चार बट्टे पाँच और सात बट्टे पाँच, ये जो भिन्न संख्याएं हैं इनको आरोही क्रम में लिखो। तो यहाँ पर दोस्तों हम देख रहे हैं कि सभी भिन्न संख्याओं का जो नीचे वाला भाग है जिसको हम बोलते हैं हर, सभी में समान है। यहाँ पर देखिए दोस्तों पाँच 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 पाँच, जब सभी का हर समान हो दोस्तों तो ये आपके लिए बेहद आसान बन जाता है। एक बार के लिए दोस्तों आपको इसका हर सभी का भूल जाना है और जो ऊपर वाला अंश है सभी का एक जगह लिख दीजिए दोस्तों, जैसे एक, नौ, चार और सात। ये मैंने दोस्तों सभी के जो ऊपर वाला भाग है जिसको हम बोल रहे हैं अंश वो लिख दिया और नीचे वाले हर को कुछ समय के लिए भूल गए। अब दोस्तों मान लीजिए अगर आपको आरोही क्रम पूछा जाए कि आरोही क्रम में लिखो या फिर अवरोही क्रम में लिखो। तो दोस्तों अब तक आपने रटा होगा कि आरोही क्रम का मतलब आपने देखा होगा कि छोटे से बड़ा क्रम, पहले आपको छोटी संख्या लिखनी होती है फिर बड़ी, छोटी से बड़ी। तो ये दोस्तों अब तक आपने रटा होगा और अक्सर हम इसको भूल भी जाते हैं कि अवरोही में क्या होता है, आरोही में क्या होता है। और ये ज़्यादातर दोस्तों छोटे बच्चों की समस्या रहती है या फिर जिनको गणित कम आती है उनके भी ये समस्या रहती है। तो दोस्तों अवरोही के अंदर होता है बड़ी से छोटी संख्या, बड़ी से छोटी संख्या। अब दोस्तों इसको हम मैं आसान कर देता हूँ आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर हम आरोही को लिखें आरोही, तो आरोही में और अवरोही में आपको अंतर करना है यहाँ पे। जैसे मान लीजिए दोस्तों मैंने आरोही लिखा, तो आरोही के अगर दोस्तों हम टुकड़े करें तो इसके तीन टुकड़े होते हैं। जैसे देखिए दोस्तों, एक तो आ, दूसरा रो और तीसरा ही। इसको हम कह सकते हैं तीन है इसके तीन टुकड़े। अगर अवरोही के करें तो दोस्तों एक, दो, तीन और चार टुकड़े हो गए। तो देखिए दोस्तों ज़्यादा किसके टुकड़े हुए, अवरोही के। तो दोस्तों ये याद रखने की बेहद आसान ट्रिक है कि आरोही के जो आरोही के टुकड़े कम है, मतलब आरोही एक छोटा शब्द है, तो यहाँ पर इसमें जो सबसे पहली संख्या आएगी वह छोटी आएगी, फिर बाद में बड़ी आएगी। जबकि दोस्तों अवरोही एक लंबा शब्द है तो इसके अंदर सबसे पहले जो संख्या आएगी बड़ी आएगी, उसके बाद में छोटी आएगी। जब भी दोस्तों एग्जाम के अंदर ऐसा कोई क्वेश्चन पूछे तो आपके दिमाग में दोनों आ जाना चाहिए कि आरोही है या अवरोही। आरोही का मतलब छोटा और अवरोही का मतलब बड़ा। इस तरह दोस्तों अब हम वापस अपने क्वेश्चन पर आते हैं। तो ये क्वेश्चन था, इसमें दोस्तों हमने जो नीचे वाला भाग है हर एक, उसको एक बार के लिए भूल गए थे और जो अंश है सभी का हमने यहाँ पे लिख दिया। अगर मान लीजिए दोस्तों इसमें हमें क्रम पूछ ले कि आरोही क्रम लिखो, तो हमने लिख दिया आरोही, और दोस्तों इसका क्रम, क्योंकि आरोही नाम छोटा दोस्तों, तो सबसे पहले छोटी संख्या लिख दो एक, उसके बाद में चार, उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी सात, फिर उससे बड़ी नौ, और सबके नीचे जो नीचे लिखा हुआ है दोस्तों हर पाँच पाँच लिख दो। तो ये दोस्तों हो गया भिन्न संख्याओं का आरोही क्रम। और इसका दोस्तों अगर हम उल्टा कर दे तो वह हो जाएगा अवरोही क्रम। इस तरह दोस्तों आप आसानी से कोई सा भी क्वेश्चन हल कर सकते हो। अवरोही में दोस्तों यहाँ पे नौ, सात, चार, एक और नीचे सभी के पाँच पाँच लगा दो। तो ये हो गया दोस्तों अवरोही क्रम। यह कोई सी भी भिन्न संख्याओं को तुलना करने में बेहद आसान होता है। अब दोस्तों तीसरा एक क्वेश्चन हम लेते हैं, जिस क्वेश्चन में मान लीजिए कि तीसरा क्वेश्चन हम लेते हैं कि यहाँ पर तो दोस्तों हम देख रहे थे कि इसमें जो हर वाला भाग है वो समान है, लेकिन अगर कोई क्वेश्चन ऐसा दे दे जिसमें अंश वाला भाग, जिसमें ऊपर वाला भाग दोस्तों समान हो, जैसे मैं लिख दूं यहाँ पे दोस्तों दो बट्टे पाँच, सात बट्टे पाँच, छः बट्टे पाँच, ग्यारह बट्टे पाँच। देखिए दोस्तों ये सेम क्वेश्चन है ये वाला, तो इसको दोस्तों आपको करना है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आप करके ट्राई करके देखिए। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों चौथा, जिसमें हम अब थोड़ा चेंज करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों दोनों क्वेश्चनों के अंदर मैंने इनका हर समान रखा है, लेकिन अब हमें हर को जो है नीचे वाला चेंज करना है और ऊपर वाली संख्या समान रखनी है। जैसे मैं लिख दूँ वापस दोस्तों इसी क्वेश्चन को, जैसे दो बट्टे पाँच, दो बट्टे ग्यारह, सात बट्टे तीन, दो बट्टे तीन, सॉरी दोस्तों दो बट्टे तीन, दो बट्टे सात। इनको मान लीजिए दोस्तों हमें आरोही क्रम में लिखना है। किस क्रम में लिखना है दोस्तों? आरोही क्रम में। अब यहाँ पर दोस्तों जो ऊपर वाला भाग है वह अंश समान है, जबकि इनका हर भिन्न है। जबकि वहाँ पर अगर दोस्तों इन क्वेश्चनों के अंदर देखें तो इनका अंश जो हर वाला भाग था वो समान था, इसका अंश भिन्न था। इसी तरह दोस्तों इनका भी अंश भिन्न और हर समान था। तो अब दोस्तों इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इस क्वेश्चन को भी दोस्तों हल करने का बेहद आसान तरीका है। इससे पहले दोस्तों इस क्वेश्चन को हल करने से पहले आप एक उदाहरण समझिए। मान लीजिए दोस्तों आठ दो है इधर और इधर दोस्तों मान लीजिए चार है, तो हमें पता है दोस्तों दो बड़े होते हैं चार से, तो यहाँ पे चिन्ह हो गया दोस्तों बढ़ेगा। लेकिन अगर दोस्तों हम इसको उल्टा कर दें, जैसे एक के ऊपर हम एक, दो के ऊपर एक लगा दें और नीचे इसको कर दे एक बट्टे दो, इस तरह इसको हम कर दे एक बट्टे चार, तो अब दोस्तों जो चिन्ह इधर था वो इधर हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है एक बट्टे दो बड़ा होता है एक बट्टे चार से। तो इस तरह दोस्तों जब भी कोई छोटी संख्या है, जब भी कोई छोटी संख्या है वो बट्टे के अंदर जाती है तो बड़ी संख्या से बड़ी हो जाती है। यहाँ पर दोस्तों फिर देखिए दोस्तों कि दो यहाँ पर छोटी संख्या है तो यहाँ पर चार बड़े हैं, लेकिन जैसे ये उल्टी होती है तो ये बड़ी वाली देखिए दोस्तों यहाँ पे छोटी हो गई और जो छोटी वाली है वो बड़ी हो गई। तो ये दोस्तों इसी पर आधारित क्वेश्चन है। तो यहाँ पर दोस्तों फिर से आपको क्या करना है, अगर इसका आरोही क्रम हमें लिखना है तो हमने लिख दिया आरोही। फिर दोस्तों आपको वही करना है कि एक बार के लिए दोस्तों इनका जो अंश है उसको भूल जाइए, क्योंकि अंश सभी का समान है इसलिए भूल जाइए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ याद रखिए कि यहाँ पर हमें जो ये नीचे वाली संख्या है पाँच, ग्यारह, तीन, सात, अब अगर हमें इसको आरोही क्रम में लिखना है तो हमें ऐसे नहीं लिखना है कि तीन पहले लिख दिए सात बाद में, तीन पाँच सात ग्यारह, इस तरह नहीं। अब दोस्तों यहाँ उल्टा हो जाएगा, क्योंकि ये जो हम संख्या लिखने वाले हैं वो बट्टे के रूप में नीचे जाने वाली है। तो बट्टे के रूप में अगर हम इसको आरोही क्रम में लिखें तो यहाँ पर जो सबसे दोस्तों बड़ी संख्या होगी वो हमें पहले लिखनी पड़ेगी, बड़ी ग्यारह सात पाँच और तीन, और इनके ऊपर दोस्तों संख्या क्या आने वाली है, दो दो। क्योंकि दोस्तों अभी हमने एक उदाहरण से देखा है कि जो नीचे संख्या बड़ी होगी वास्तव में वही छोटी होगी, जो नीचे संख्या बड़ी होगी वही वास्तव में छोटी होगी। ये दोस्तों ये इस पर लागू होगा। तो यह हो गया दोस्तों आरोही क्रम। इस तरह दोस्तों अगर इसको हम अवरोही क्रम में लिखना चाहे तो इसको उल्टा कर दो, और कुछ नहीं है दोस्तों, इसको उल्टा कर दो कि अब आगे यहाँ पे दोस्तों दो बट्टे तीन, दो बट्टे पाँच, दो बट्टे सात और दो बट्टे ग्यारह के रूप में हो जाएगा। तो ये दोस्तों बेहद आसान तरीका है जिसके माध्यम से आप तुलना कर सकते हो परिमेय संख्याओं की, आरोही अवरोही क्रम उनका लिख सकते हो, दो परिमेय दो भिन्न संख्याएं उनके भी इसमें तुलना कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक भी कीजिए और दोस्तों हो सके जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।